हेलो दोस्तों, महात्मा गांधी जी ने कहा है, व्यक्ति विचारों की उपज है, जो वो सोचता है वो बन जाता है। आपने ठीक सुना दोस्तों, विचारों से ही व्यक्तित्व का निर्माण होता है। हम जानते हैं ये, लेकिन फिर भी हमारे दिमाग को हम पॉजिटिव सोचना नहीं सिखा पाते हैं। हम कोशिश करते हैं लेकिन दिमाग इसके लिए तैयार नहीं होता। इस वीडियो में दी गई ये पांच बातें आपको Positive Thoughts के लिए अपने दिमाग को तैयार करने में ज़रूर हेल्प करेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, welcome to my channel Hema's positive planet. दोस्तों, हम सब चाहते हैं हमारा जीवन खुशियों से भरा रहे, हमारे आसपास के रिश्ते अच्छे हों, हम जो चाहें वो हमारे जीवन में होता रहे। लेकिन ऐसा होता नहीं है। ये जीवन है दोस्तों, सुख और दुख आते चले जाते हैं और कई बार तो परिस्थितियां इतनी विपरीत हो जाती हैं कि हम चाहकर भी पॉजिटिव नहीं हो पाते हैं। तो अपने दिमाग को हम कैसे तैयार करें कि वो किसी भी परिस्थिति के लिए तैयार रहे? इसके लिए ज़रूरी है दिमाग को Positive Thoughts के लिए तैयार करना। दोस्तों, वो पहली बात, वो पहली बात ये है कि Positive Thoughts में हम कौन से जोन में होते हैं, तब पॉजिटिव विचार हमारे मन में आते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको ये पहचानना होगा कि आप पॉजिटिव जोन में हैं या नेगेटिव जोन में हैं। अब ये कैसे समझेंगे आप? नेगेटिव जोन का मतलब ये है कि आप एक ऐसे जोन में हैं जहां आप जितनी भी जो गलत सोच है उसके, आ, माहौल में आप हैं। मान लीजिए आप किसी की बुराई कर रहे हैं, आप हो सकता है किसी की आलोचना कर रहे हैं, हो सकता है आप किसी पर गुस्सा कर रहे हैं, या फिर हो सकता है आप उदास हैं, हो सकता है आप दुखी हैं, आप हर्ट फील कर रहे हैं। यानी जितनी भी ऐसी फीलिंग्स है जिसमें आपको अच्छा महसूस नहीं हो रहा है, वो जोन नेगेटिव जोन है। पॉजिटिव जोन ये आप अच्छे से समझ सकते हैं। पॉजिटिव जोन का मतलब हम उस जोन में होते हैं जहां पर हम अपने मन का सब कर रहे होते हैं, क्वालिटी टाइम अपनी फैमिली के साथ स्पेंड कर रहे होते हैं, या फिर हम अच्छा सोच रहे होते हैं, मन में जोश होता है, उत्साह होता है। अब आप ये चेक कर लीजिए आप दिन भर में कौन से जोन में होते हैं। जी हाँ दोस्तों, यही चेक करना है, यही वो पहला काम है कि हम दिन भर में अपने आप को चेक नहीं करते कि हम कैसे जोन में हैं। क्या हम दिन भर नेगेटिव जोन में रहते हैं या फिर हम पॉजिटिव जोन में। और अगर दोस्तों आप में से बहुत से लोग नेगेटिव जोन में रहते हैं तो दोस्तों उस जोन से बाहर निकलना होगा आपको, क्योंकि सकारात्मकता के अलावा जीवन में कोई और अच्छा विकल्प होता ही नहीं है। हमें सकारात्मक ही रहना है। तो सबसे पहला काम करना है, आप चेक करिए आप पॉजिटिव जोन में हैं या नेगेटिव जोन में हैं। अब दूसरी बात आती है कि हम कैसे अपने दिमाग को सकारात्मक विचारों के लिए तैयार करें, हमें कैसे पता चलेगा कि ये सकारात्मक विचार हैं। दोस्तों दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप अपने दिन, पूरे दिनचर्या में आप कैसा महसूस कर रहे हैं ये चेक कर लीजिए।
महसूस करना तो बहुत आसान है। आपको अच्छा महसूस हो रहा है, इट मीन्स आप पॉजिटिव जोन में हैं। आपको अगर दुख महसूस हो रहा है या फिर आपकी भावनाएं अच्छी नहीं है, इसका मतलब आपके मन में नेगेटिव विचार आ रहे हैं, आपके मन में नकारात्मक विचार आ रहे हैं। तो सबसे पहले फीलिंग्स को चेक करिए। अब आप फीलिंग्स को चेक नहीं करना चाहते, इसका कोई ऑप्शन नहीं है दोस्तों, क्योंकि आप एक ऐसे रास्ते पर नहीं बढ़ सकते जिसकी मंजिल पर जाने का आपको रास्ता ही नहीं मालूम। आप इसको ऐसे समझ लीजिए, मान लीजिए आप किसी रास्ते पर अपनी एक डेस्टिनेशन आपने तय की हुई है और आप वहाँ जाना चाहते हैं और आप रास्ते पर बढ़ रहे हैं, लेकिन दो राहे, तिराहे या चौराहे पर आप एक बार के लिए ज़रूर रुकेंगे और आप चेक करेंगे क्या मैं सही रास्ते पर हूँ। और आप इसमें हो सकता है आप गूगल मैप की हेल्प ले लें या फिर किसी से पूछें कि फ़लाँ जगह जाने का सही रास्ता कौन सा है, और जब आप तय कर लेंगे कि ये सही रास्ता है, उस पर आप बढ़ते चले जाएंगे। तो दोस्तों, ये चेक करना ज़रूरी है कि आपका दिमाग किस दिशा में जा रहा है, क्या वो नकारात्मक है या सकारात्मक दिशा है। तो अगर नकारात्मक दिशा में आपका दिमाग सोच रहा है तो उसे वापस सकारात्मक दिशा की तरफ लेकर आइए दोस्तों। और ये आप कर सकते हैं, जब आप अपनी फीलिंग्स चेक करेंगे तो ऐसा होता चला जाएगा। अब बात आती है तीसरी तीसरी इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, आप जैसा सोचेंगे ना, जैसे विचार मन में लाएंगे ना, दूसरे वैसे ही विचार आपके मन में आते चले जाएंगे। कैसे? जैसे मैग्नेट है ना, तो अपने थॉट्स को मैग्नेट की तरह यूज़ कीजिए दोस्तों। आपके विचार, आपके, आप इसको एग्जाम्पल के तौर पे ऐसे समझिए, जब आप किसी की बुराई करते हैं, किसी की भी, तो जब आप बुराई करने के कोई भी विचार आप आ, मन में लाते हैं तो एक के बाद एक दूसरे विचार आते चले जाते हैं। किसी की जब आप कमियां निकालने लगते हैं तो एक के बाद एक कमियों की एक लंबी फहरिस्त आपके सामने आ जाती है। ठीक ऐसे ही आप इसको प्रैक्टिस में लाके चेंज कर सकते हैं। जब आप किसी की तारीफ़ करते हैं तो तारीफ़ करते समय भी अच्छे विचार आपके मन में आने लग जाते हैं, यानी दिमाग को जो मैसेज हम देंगे वही मैसेज वो वापस आपको पहुंचाएगा। कहने का मतलब ये है कि जो आप चाहते हैं वही दिमाग को सोचना सिखाइए दोस्तों। अब बात आती है कि हमने चेक भी कर लिया, हम Positive Thoughts में भी हम आगे बढ़ रहे हैं, इसके बाद क्या करें? इसके बाद दोस्तों आपको करना है, आपको प्रैक्टिस करनी है, हैबिट डालनी है इस चीज़ की। कैसे हैबिट कैसे डालें? आप मुझे बताइए, आप सुबह जब उठकर अपने काम के लिए जाते हैं, आप तैयार होते हैं, तो आप कपड़े चूज़ करते हैं ना डेली कि फ़लाँ दिन को मुझे ये वाली ड्रेस पहननी है, और आप उसे चूज़ करते हैं और जो आपको पसंद आता है वो पहनकर आप काम पर चले जाते हैं। क्या ठीक इसी तरह से विचारों को नहीं पहना जा सकता? पहना जा सकता है दोस्तों। तो चूज़ योर थॉट्स, यानी जब आप सुबह घर से निकलें तो मन में एक एक कोई पॉजिटिव विचार ले लीजिए कि आज पूरे दिन मुझे ऐसा सोचना है, जैसे आज मैं पूरे दिन भर स्माइल अपने फेस पर रखूँगा या रखूँगी, या मैं आज स्माइल लोगों को मैं गिफ्ट करूँगा या करूँगी, है ना। सिर्फ इतना सा करना है कि आज मुझे सिर्फ स्माइल पास करनी है, लोगों को गिफ्ट देना है सिर्फ एक मुस्कान का। ये एक पॉजिटिव थॉट आपके पूरे दिन को दोस्तों बहुत अच्छा बना देगा। ये प्रैक्टिस आप शुरू कर सकते हैं। अब बात आती है ये प्रैक्टिस हम लाएंगे तो रोज़ कैसे मशक्क़त करें। भाई ये जीवन है दोस्तों, रोज़ आप अपनी दिनचर्या के वो सारे काम करते हैं जो आपको ज़रूरी लगता है, तो फिर अपने थॉट्स को चेक करना क्या ज़रूरी नहीं है? अब बात आती है हैबिट में कैसे लाएं। हैबिट में लाने के लिए दोस्तों एक छोटा सा एग्जाम्पल है। जब भी आपके मोबाइल की बैटरी डाउन होती है, आप क्या करते हैं? उसे बिना चार्ज किए इस्तेमाल कर सकते हैं क्या? नहीं ना, उसे आपको रिचार्ज करना पड़ता है और आप उसे रिचार्ज करते हैं, और जितनी बार बैटरी डाउन होती है उतनी ही बार आप रिचार्ज करते हैं। तो दोस्तों हमारा दिमाग भी ऐसा ही है, इसकी बैटरी भी डाउन होती है, इसको भी बार-बार रिचार्ज करने की ज़रूरत है। और वो रिचार्ज करने के लिए आपको चेक करना होता है कि मैं पॉजिटिव जोन में हूँ या नेगेटिव जोन में हूँ। तो अपने थॉट्स को पॉजिटिव जोन में लाने के लिए अपने आप को चेक करते रहिए दोस्तों। ये मुश्किल नहीं है, ये बहुत आसान है, बस इसकी आदत डालनी होगी। और आदत डालने के लिए क्या करना है आपको, बस रोज़ अपने थॉट्स, अपनी फीलिंग्स चेक करिए और नेगेटिव जोन में है या पॉजिटिव जोन में है उससे कन्वर्ट कीजिए Positivity की तरफ। तो उम्मीद है इस वीडियो में दी गई ये पांचों बातें आपको ज़रूर हेल्प करेंगी। तो दोस्तों आज का वीडियो बस इतना ही। आपको कैसा लगा ये, ये मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सजेशंस आप ज़रूर लिखकर बताएं। और अगर अच्छा लगा वीडियो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जाने से पहले बस इतना ही है कहना, खुद पर रखिए यकीन और बनिए किसी की उम्मीदों का उजाला। Thank you so much for watching this video.